नमस्कार शाप्ताइक प्रस्तुती कारिक्रम् क्रिशी रव प्रविदी मा मगवनस्तर माको क्रिशी रव प्रविदी मा आज हमें जैबीक मलक महतो रएसको उपभिता का बारे मा चर्चा गर देशाँ क्रिशी का लागी अनिवार्य खाद्य ततु हेर मद्दे मल एक महत्य पुण बस्त हो मुलता मल तिन की सिम्का हुन्छन गोबर मल, राशायनिक मल, रेजिवीत मल, अर्थात जयवीक मल हिंदु हर को महांचार बिजय दसमी द्रिहजार एकतर साल को पावन वशर मा संपूर्ण दर्शक, सुबचिंतक तथा देश विदेश्मा रहनुभाय का संपूर्ण निपाली हरुमा हारदीक मंगल में शुभकामना जयवीक प्रांगारिक मल, क्वांथुं दानादार र निवलाइट जोल मल का लागी जोसी जर्नल सप्लायर्ज ललित्पूर दूद, बचर, दही का लागी, रास्थानी डेरी प्राली, चापगाउं ललित्पूर्ण प्रभात दही, प्रभात फ्रेश मिल्क, प्रभात पनीर का लागी, श्री नवप्रभात देरी प्राली चापगाउं ललितु। सुलब दुद, सुलब दही, सुलब पनीर का लागी, श्री सामोही क्रिशक देरी प्राली बाला जु। बिशाल क्रिशी तथा पसुप्धाम टाली चित्वन सारदानागर। पसुप्धाम टाली चित्वन सारदानागर। पसुप्धाम टाली चित्वन सारदानागर। पसुप्धाम टाली चित्वन सारदानागर। जयविक मल राई जोबियम नामक ब्यक्टेरिया बाट बनाईन्छा। यो मल प्रियोग्गर्दा कोशे बाली को उत्पादन प्रिती हुन्छा। धान, गहुं र मकई का लागी पनी यो मल लाददायक हुन्छा। मकई छर्दा ब्यूमाई मिसायरा छर्ना सकीन्छा। राशायनिक मल पुग्ण नसकने न पुगेका वा निस्तानमा पनी जयविक मल परियोग्गर्ना सकीन्छा। जयविक मल परियोग्सालामा बनने रा प्रविदी परियोग्गर्यरा हमरे बाता वरणमा पाइने तत्तोहरु संक्रण गर्यरा बनाईनी मल हो। जयविक मल उत्पादन गर्दा सबई बाली का लागी एक कै किसिम को नभई बाली अनुसार फरक फरक जिवाणु परियोगर्यरी छा। हल नेपाल मा जयविक मल कुवत पादन र प्रविदी अहस्तानत्रन को काम परिशत अंतर गत को माठो विज्यान महसाकाली गर्ने घरेको छा। साथ ही जाइबिक मल परियो गर्न चाहने किसान ले नजिक को क्रिशिय अनुचंधान केंद्र बाट सल्लाहा सुझाब पाऊना सक्दाछन किसान अधले चैने आफनो कुन बाली लगाऊने मेरो चैने यो माटो ठेक साचाई ना वनेरा आऊँचन जवडा और अट वनेराक प्रोडjakतर था प्रोड्रद प्रोड्क्तिति जुन इसाब अगे अनुचन आऊच है लगाइब टीजर अपलेन वर चैने यहाईबिक मेरो माटो पाऊर। अनि उनार गोचाने आमीगॉपलेंज शुन्छंछं कुछ किशिम को भाली लाँनोंच किश्त शुनको बारी अट एलॉप कुंठाउम भायो कॉस्त आभानी सत्यो संपुन ना इंफरमेशन लेपशे अमीज़े लेशन को आदार। तो पर फहल्म पता हम पता है लिओ किसम तब अज़ उत लिए मोल्गाद राखनो पर इस अज अज़िए अजरी हारी सिस्ट्म अथभा जब अजरी प्रणाली शरी नवी थे लिए हें लिए भूपपोता है अधे चेपने अजरी अज़गाद करी ना फंगी अजरी ना टो कर में वहुछ से आपिए झाहिए दो अवाव रहा है एक डेल शर्वेस कर दो यर तूछ निया है अनि फर्ले नीजूं जान चाहिया कुछD और छुन और को अर अरको अर्यान भाइं bird हजा भंड मार्केटमंः जुन छ लिफीक जून यंक उंक हरे वालमन अर्वत में लिफ्तेशन के लिफोईन भीया और फिरवग करम ठीकर मार्याग अरको पुरो को वालाज कि अपराइटी अर्को पराइटी अर्को खुरो चाने अवालगे एले रूम रोकना पर देन को जो नहीं गए को खाद्य निया रायती अन फिर अनुषार को जानि बेवस्ता मिलाँन शकन पर जो गवर्नमेंटली और या मिलाई पनी तावनी उचन अनुषन दानम्हजन गवर्नमेंटली उतिके इंपोर्डेंट दियो बनी तियस मजानी काम गौर्ना जानी शकिनछ पच्छिलु समय मा पसु पालन गर्ने करम घर्दे गायको तथा रासाइनिक मल महंगो एबं माटो मा बड़ी प्रियोग गर्दा माटो को उर्भरा सक्ति मा नई रास आउने लगाद का कारण ले जैविक मल परतिको आकस्रन बड़े गायको छा जैविक मल बास्त मा कुने नया पदार्थ नभैर हमरे प्रक्रिती मा पाईने जैविक तत्तो हर्यको संक्रन मात्र हो जैविक मल मुखे तया दुई किसिम बाट बनावन सकिन छा पईलू परियोक्सालामा बिभिन जैविक तत्तो हर्यको सम्मेश्रन बार्ट बनाईने क्रितिन जैविक मल र दोस्रों चाहीं प्राक्रितिक रूपमा नई पाईने हर्यो मल मल बनाउनु भन्दा पईले माटो मा जैविक प्रदार्थ कति प्रति सच भनेर परिक्षन गरींछा तेस पछी माटो लाई डाईजेशन र्याक मा राखेर खुद नाइट्रोजन उत्पारदन गरींछा प्रियुक साला मा जैविक मल बनाउनका लागे शुरुमा करीब 5 किलो कालो माटो लीन्छा तेस पछी तेस मा बिभिन केमिकल मिलायर राखिन्छा एसरी मिस्रण गर्दा माटो र केमिकल को अनुपात मिलाउनु पर ने हुन्छा 5 किलो माटो कालागी 5 गराम बेप्टोन नामक रसाइन प्रियुगरींछा तेस तई सोडियम प्रुपाइटेन 5 किलो कालागी 50 गराम र क्याल्शियम कार्बोनेट 5 गराम हालींछा रणतेमा चीनी जस्थे देखिने सुक्रोच नामक केमिकल 50 गराम राखिरा सबई रसाइन एकई छाउमा राखेरा रामरो मिस्रन तयार गरींछा एसरी मिस्रन पुण रुपमा तयार भईशकी पछी तिश्पची घोल बाटा 200 ग्राम का दरलेन आपेरा कोनीकल फ्लाक्स मा राखिंछा अनि हावा नच्छिरोस भन्नका लागी तेशको बिरको कागाज ले रामरारी बंद करींछा तेश पची बिकर लाई अटो कलेवर मा राखिरा एक घंटा सम्मा 21-21 डिग्री तापकरम मा राखिंछा एसरी तीन दिन समदैनिक एक घंटा समान तापकरम मा राखिंछा पादी जयबिक मल्लाई सम्रत्षण का लागी रतेश मा भयको जयबिक पदार्त खिर न दावस भनी इनिक वेटर मा राखिरा सुरक्षण गरींछा एउटा बाली काटी सके पची और को बाली रोपन अगी लगाया रा फुल फुल ने बेलामा काटी रा माटोमा यो मल मिशाइन छा एसे गरी मुलत मलके रूपमा परिगोनसक्नी बनस्पती हो एजोला पनी योटा जार्नी हो यो खासकरी खोला तथा कूया लगायात का इस्तान मा आफई उम्रीन छा भने सिमखेतरोमा पनी पाईन छा किसान को धान खेतमा पनी आफई उम्रा न सकनी यो जैविक मलको पहिचान सबैभन्दा महत्त पूर्ण कुरा हो तर मानिस्ते चिन्ना नसकेर जार ने ठानेरा उखेलेर मिलकाउन शक्षन तर एजोला जार अत्यंत उपई जार हो एसको पात मा साना चाना छिद्रहरू हुन छन जसले गर्दा हावमा भयको नाइट्रूजन एजो लाले लिन छा रेसमा नाइट्रूजन भंडारन करनी छिमता हुन छा एसले धानलाई पनी नाइट्रूजन उपलाव दगराउं छा जसका कारण 25 परतिस सत्समा इवरिया मलको खपत घटाउन शकीने बैज्यानिक घर को भनाई छा इसले भनेको यवडा चेहीं जारने हो साधारन जारने हो यह जहाँ पानी अरू जमेको पानी अरू उन्छा जस्ते आब खोलार ना ताल अरू बयो बयो बैव खुआ आरू यस्तोमा चेहीं जंगली रुबमा तेसे वासी राखया हुन्छा पहले काहिं आब किसानर को किसानर बीजी हो गाही जारे समझीर खेकमा राख ताल भानी यह जिगे खेट मा ए लाख़ा आलिति रा भालने बार भाल गर्शन वानेई हो कहीं ग्यान्को कमिले घर दागरी तेहीं एकल पाएगे जहार हो आई यस-मा चेहें केसा बने अबो युको पाहत मे साइनो बैक्टिरिया बनने जसको नाम चाहिए यहना बिना एजोली बने रा बनींच तेसले चाहिए आवमा भायको नाइट्रोजन लाई इस्तिरीकरण गरे रा आमफुले लिन चाहिए तो नाइट्रोजन लाई रह अने एजोला लाई दिन चाहिए रह तो एजोला लाई मा प्रभीतित आमिसंग अच्छा प्रचार प्रशार नभएर किसान अरूले चाहिए उपईयों करना शक्गिराखे को आवस्ता चाहिए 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 अनसुन्हान ले के देखाये चाहिए प्रचार प्रशार भएर किसान अरूले उपईयों करना शक्गिराखे को खन्दमाँ अनसुन्हान के देखाये चाहिए ह Бने कम ती माँ पनी 25% कम द्हभीतित चाहिए चाहिए 2-2-3-3-2-4-3-2-3-4-3-2-4-2-5-1-2-3-2-3-2-3-4-2-3 रामरो विवस्ता पन मिलाए रा धानकेत मा इसको प्रह गरना सक्यों बने अमी संगा अनुसंदान ले प्रमानित गरे का धरे उधारना उरुछन यसले चेहीं अब पुरे युरिया मलको चेहीं मात्रा लाई पनी कटवती गरना सक्यों चेहीं रा धानको उत्पादन दब्बर पनी बनाऊना सक्यों चेहीं अमी संगा थुप्रे अनुसंदान का जाई उधारना उरुछन एजोला नामक्यो जविक मल अर्थात बनस्पती बिविन जात धरुमा पाइँ छा तरिश्मधे नेपाल मा दुई जात का एजोला मात्र पाइँ छा एजोला सानो बैक्टिरियाने भायकाले इसले नाइटुजन भंडारन प्रियाप्त मात्रामा गरन मदद पुर्याऊं छा एजोलाले प्रती हेक्तर प्रती दिन 2 केजी देखी 4 केजी नाइट्रूजन उत्पादन गरना सक्छा जुन 10 केजी एमोनियम सलफिट मल बराबर को काम गर्छा एजोला बारे प्रयाप्त प्रचार परचार हुना सके रखेत मा फैलाओन सके बिदिस बाता आयात गरनू पने, रासाइनिक मलको आयात मा कमी लाओन सकें छा। चहीं कुखरा को दाना रूमा पनी यहलाए मेशावन सकें छा, खान्च, तेस्ते गाई बस्तो रूलाए पनी, घासको रूमा यहलाए चहीं दिन सकें छा, यह चहीं एक जमेशी छिटो बडने जाहर हो, यह हरेक तेहीं 3-4 दिन मा इसको चहीं तवल नई जान्च, आज चहीं इक किलो को छा बने तिन दिन पचि तिन किलो ऊँच आन नी आनी चौछ दिन मा दुन्हार आरको तिन दिन मा जें तवाइं को जें यौ चाहिं यौ जें 901 एकासी एकासी एकाशी यानी श्री जें यौ एस लाइच्छ चेंके बन्चा बने एक्सपोनेंशियल ग्रोथ रेट नेपमें व चिट्व बढ इजाद को जहार हो बनों ना गिजसाबले तिसरी बट्श less अब यह सबै ठाउमा विस्वत को सबै ठाउमा पाईण्स अब उसको चाहिए शा शाद वड़ा जा तारू इसन यह कुने जहीं गर्म थाउमा पाईण्स आब उन्हें लंड लेकाली आवा पानि अथावा चिसो ठाओ मा पनी पाहिशन। नेपाल मा चयिए यह जाओ दोई जाओ अरू मत्री पाहिशन याँ को आवा पानि मा त्यो हून। यह जोला पिन्हाट बनी वड़ा जाच शो फिली कुल आइडिस बने दुई जाथ को यह जो ला मात्रे पाहिन शा नेपाल मा अरु देस्टिर, पने इसको चेही दान खेति मा प्रए गवय को देखीन छा ती जाथ अरु चेही नेपाल मा पाहिने बन्दा अली फरक किसिम का चेही छन जस्ताई ये जोला माइक्रोफाईला वनिया को जाद छा त्यों के अमरो त्यों थाइलेंड तिर पाइं शैर रूब्रा बनि खुल इसे से रिकमेशकों तीसे अर्ण। जात अरू चहिं शन एज लाको, रही आरा चहिं थे लाको चहिं जुन तो मेले अइबने निस वाक्टेरिया भने तो पुर्ण हो उतले सम्हेज नायटरोजन इस्तिरीकतारण करने विविन्यकी सेल होरु उन घ्रोशिस्टल शेल, तो शेल उन उन जुनायटरोजन निसी स्ति प्रती हेक्टर प्रती दिन दुई देखी 4 केजी नाइट्रूजन उत्पादन गान सक्षा प्रती दिन दुई देखी 4 केजी प्रती दिन उत्तादन गान सक्षा यो चाही कस्तो बनुँचा बने तपको 10-20 केजी एम्मोनियम सल्फेट जुन मल राशाइनिक मल 10-20 केजी सम्मको चाही एले चाही एक दिनमा 2-4 केजी एले नाइट्रूजन दिने भाय को उनाले बर्खरे प्रस्तुद गरेऊं नेपाल क्रिशी अनुसंधान परिशद नार्क अंतरगत संचार प्रकाशन तथा अविलेक मां साखा खुमल्टार ललिदर को प्राविदिक सर्ग मां प्रविदी सम्मंदी जानकारी गरावनी क्रम मां जयविक मल को महत्तो रएस को उपेविता का बारे मां जानकारी गराएं। युँ जानकारी संगे हमिकारी क्रम को अंतमा आई पुगेगा शों। हिमालाईन अन्टप और्गानिक कोफी स्टेट एंड कांट्री पैराडाईज रिसोर्ट धादिंग नांगला। कतर साल को पाव नवशर मां संपूर्ण दर्शक, सुबचिंतक तथा देश विदेश्मा रहनुभाय का संपूर्ण नेपाली हरुमां हारदिक मंगल में शुभकामना। नेपाली किसान मां सर्वादिक लोकप्रिय आयसर ट्यक्चर का लागी दहवी अटो ट्रेडिंग विर्गांज। और बिजुली बिना पानी तान्ने पंफ पापापं। नेटाफिम इज्राइल को थोपासी चाई प्रविदी ग्रिन हाउस प्रविदी रविशादिराइत भंडार PICS ब्याक का लागी नाफ सीट फ्राइवेट लेमिटेट नटोल ललिपूर। गाईको सुत्त दूद तथा दूद बाठ बने का घ्यू, चीज, र पनीर का लागी गौतम श्री अर्ग्यानिक काउफार्म काब्रे पातलेखेद। और पन फ्रेश मिल्क, दही पनीर का लागी, श्रीकृष्ण डेरी उध्योग, पांच खाल काब्रे। पापाईलाई क्रीशीर प्रविदी कारेक्रम कस्तो लाग्षा, हामिलाई सलहा, सुजाब्र प्रतिक्रियार दिन सक्ना हुन्षा, एसे गरी तपैं आफनो गाउंगर, टोल, छर्च, सिमेकमा, क्रीशीर प्रविदी सम्मंदी, भहिरोयका गिविर्नकाल का गतिविदी पापाईलाई क्रीशीर प्रविदी प्रविदी बाटा, कारेक्रम निर्माता, निमेश अधिकारी लगायत, कारेक्रम उनिट का सम्पूर्ना टीम संगई, मुझ गपने सम्मापनी बिरहांसू, बिदा दिनो हुर्ष!